om shanti. आज 09 June 2023 हम सुन रहे हैं साकार हिंदी मुरली आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा शिक्षा की एक बहुत बड़ी पूर्ति के रूप में कहना चाहते थे, स्वीटेस्ट बाबा आया है हम बच्चों को देवी देवता जैसा स्वीट बनाने। वास्तव में शिव बाबा श्री श्री होता है और बच्चों को श्री स्वरूप बनाते हैं। सदा सुखी बनने का वरदान उन बच्चों को प्राप्त होता है जिनको ज्ञान रत्नों का बहुत बहुत वैल्यू है। एक एक ज्ञान रत्नों लाखों लाखों रुपया का है और बच्चे को पदमपति भी बनाते हैं। बाबा कहते हैं तुम ज्ञान रत्नों धारण कर रूप बसंत बनते हो। अगर तुम सदैव मुख से ज्ञान रत्नों निकालते हो तो सदा सुखी बन जाएंगे। जो बच्चे स्वीट बनते हैं बाबा भी देखकर खुश होते हैं और तुम्हें सदा सुखी बनने का वरदान भी देते हैं। तुम बच्चे इस वरदान से मालामाल बन जाते हो, एवर हेल्दी एवर वेल्दी भी बन जाते हो। ये था सार का रूप में। अभी हम सुनेंगे विस्तार से। om shanti. मीठे बच्चे, स्वीटेस्ट बाबा आया है स्वीट बनाने। तुम्हें देवताओं समान स्वीट बनना और बनाना है। प्रश्न, सदा सुखी बनने का वरदान किन बच्चों को प्राप्त होता है? उत्तर, जिन्हें ज्ञान रत्नों की वैल्यू है, एक एक रत्नों पदमपति बच्चों को बनाने वाला है। तुम बच्चे इन रत्नों को धारण कर रूप बसंत बनते हो। मुख से सदैव रत्नों निकालते रहे तो सदा सुखी बन जाएंगे। जो बच्चे मीठा बनते हैं उन्हें बाप भी देख करके खुश होते हैं और सदा सुखी बनने का वरदान भी देते हैं। तुम बच्चे इस वरदान से एवर हेल्दी एवर वेल्दी बन जाते हो। आज का गीत है आ गए दिल में तू। om shanti. कितना मीठा गीत है ना। भल बनाया फिल्म वालों ने, परंतु वे तो कुछ भी जानते नहीं। तुम मीठे बच्चे इस बेहद के नाटक में पार्ट बजा रहे हो। बेहद के ड्रामा में बेहद का बाप भी अब पार्ट बजा रहा है, तुम्हारी सम्मुख बैठे हुए है। तुम बच्चों को स्वीट बाबा ही नजर आता है, आना भी चाहिए। आत्मा इन नयनों से एक दो को देखती है। आत्मा भी जो सम्मुख बैठी है वो जानती है। जिनके लिए बाबा कहते हैं स्वीट चिल्ड्रेन। बाबा कहते हैं बच्चे मैं सब बच्चों को बहुत स्वीट बनाने आया हूँ, परमधाम छोड़ के आया हूँ। माया ने तुमको बहुत कड़ुआ बना दिया है। यो बाप ही आकर समझाते हैं तुम कितने स्वीट थे। बराबर तुम जब मंदिरों में जाते हो तो देवताओं को कितना स्वीट समझते हो।
देवताओं को कितना मीठा नजर से देखते हो। कहा मंदिर खुले तो स्वीट देवताओं का दर्शन करे, तुम्हारा कितना खुशी रहता है। बनावट तो भल पत्थर की है ना, परंतु समझते हैं ये स्वीट होकर के गए हैं। शिव के मंदिर में जाते हैं तो वे भी बहुत स्वीटेस्ट हैं, जरूर होकर गए ना। स्वीटेस्ट से स्वीटेस्ट, मीठे से मीठा बाप जरूर भारत में ही आया होगा। मंदिर में जो भी है वो सब होकर गए, जरूर कुछ करके गए ना। इस संगम पर आए, ये राजयोग सीख करके गए। स्वीटेस्ट बाप को जानने वाले बच्चे ही होंगे तो जरूर कहेंगे निराकार परमपिता परमात्मा सबसे स्वीटेस्ट है। तुम कहते हो ना, भारत में खास, दुनिया में आम, शिव बाबा की महिमा तो बहुत है। शिव काशी विश्वनाथ गंगा ऐसे बहुत कहते हैं, वहां जाकर के रहते भी हैं। ये बाबा भी सब तरफ चक्र लगा करके आए हैं। मनुष्य शिव की कितना महिमा करते हैं, बाप जानते हैं यह सब स्वीट चिल्ड्रन है, घर के बच्चे हैं, सबको नंबरवार अपना पार्ट मिलता है, परंतु सबकी नजर हीरो हीरोइन की पर ही जाएंगी। अब इस ड्रामा में जो हीरो हीरोइन है उन्हों के लिए गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे। अभी तुम बच्चे जानते हो उस मात पिता के सम्मुख हम बैठे हैं, वो तो मंदिर में जो गाते थे हमारा भाई बहन है, दुनिया के सम्मुख तो नहीं है। यह है गुप्त, इनका नाम निशान बिल्कुल ही गुम कर दिया, सिर्फ चित्र रखा है परंतु उनसे कोई पता नहीं पड़ता। शिव के पुजारी तो बहुत होते हैं लेकिन पूरा परिचय नहीं है। तुम जानते हो बच्चे, शिव बाबा है स्वीटेस्ट, उन जैसा स्वीट कोई होता ही नहीं। वो स्वीटेस्ट बाप ना आए तो ये पतित दुनिया पावन कैसे बने। इस समय तुम बच्चों के सिवाय कोई भी स्वीट नहीं है। भल अपने को शिव हम भगवान कहते रहते हैं, लेकिन भगवान तो इतना स्वीटेस्ट है, वो तो परमधाम में रहने वाला। तुम फिर इस पतित दुनिया में कैसे कहते हो शिव हम हम ही भगवान हैं। भगवान तो रचयिता ना, पतित पावन है ना। भगवान को सभी भक्त तो याद करते हैं, ऐसे नहीं सब भक्त भगवान है। निराकार शिव को ही स्वीटेस्ट कहेंगे। स्वीटेस्ट बाबा द्वारा ही स्वीटेस्ट स्वर्ग में तुम जाएंगे। यह तुम्हारे लिए बहुत खुशी का बात है। ये डिनास्टी रची जा रही है, स्थापना हो रही है। स्वीटेस्ट बाबा हमको मोस्ट बिलेवेड स्वीट बना रहे हैं। जो जैसा होगा ऐसा ही तो बनाएंगे ना। कहते हैं मैं निराकार हूं बच्चे, तुम आत्माएं भी निराकार हो। शिव के मंदिर में शिव लिंगों की पूजा होती है ना। यज्ञ रचते हैं तो शालिग्राम और शिव बनाते हैं, उनकी पूजा करते हैं। बहुत बड़े बड़े सेठ लोग भी यज्ञ रचते हैं, रुद्र शिव का भी लिंग बनाते हैं और शालिग्राम भी बनाते हैं। ब्राह्मण लोग पूजा करते हैं। तुम ब्राह्मण ही पूज्य थे तो फिर पुजारी बने हो। शिव का लिंग बड़ा, शालिग्राम छोटा बनाकर पूजा करते रहते हैं, उसका नाम है ही रुद्र यज्ञ। तो ये हो गई मिट्टी की पूजा। भूत आदि मिट्टी के बनाते हैं यादगार के लिए, फिर पुजारी बैठ पूजा करते हैं। भारत पूज्य था ना, सतयुग त्रेता में पुजारीपन नहीं था। आधा कल्प है ज्ञान, आधा कल्प है भक्ति। गाया भी जाता है आप ही पूज्य आप ही पुजारी। फिर कहते हैं सब भगवान है, समझते हैं भगवान ही पूज्य था, भगवान ही पुजारी बनता है। तो इनको उल्टी गंगा कहा जाता। बाप को तो सब बुलाते ही हैं, हे भगवान, हे पतित पावन, हे रहम दिल। तो पुकारना माना आह्वान करना। भक्ति मार्ग में आधा कल्प भक्त लोग आह्वान करते हैं। स्वर्ग में तो तुम मालिक होंगे। बाप कहते हैं बच्चे तुमको बहुत स्वीटेस्ट बना रहा हूं। गॉडफादर कितना मीठा, कितना प्यारा शिव भोला भगवान है। शंकर का तो नाम ही नहीं डालेंगे। शिव निराकार, शंकर आकारी, दोनों को मिलाना तो गलती है ना। मनुष्य कोई भी मंदिर में जाएंगे तो पूजा एक निराकार ही करेंगे, सबको मिला देते हैं। अच्युतम केशवम श्री राम नारायण। अब राम कहाँ, नारायण कहाँ, तो इसको इकट्ठा कर दिया। यह भक्ति है। वेश कौन है यह कोई भी नहीं जानते। वास्तव में सच्ची वेश शुकदेव के तुम बच्चे हो। बाबा बेट सहज योग की नॉलेज सुनाते हैं और उस शुकदेव के हम बच्चे हैं, सच्चे सच्चे वेश। हम ब्राह्मण हैं तो हमको प्रैक्टिकल में बैठ सहज राजयोग सिखलाते हैं, जिससे हम मनुष्यों से देवता बनते हैं। देवताओं के आगे जाकर गाते हैं ना, हम पापी नीच छल कपट करुआ हैं, वो तो बहुत मीठे हैं ना। इन लक्ष्मी नारायण ने ही चौरासी जन्म लिए हैं। ततत्तम यह नॉलेज तुमको ही मिलती है। लक्ष्मी नारायण में वहां यह नॉलेज नहीं होगी सतयुग में। हम वहां यह नॉलेज देकर किसी को देवता नहीं बनाएंगे, वहां कोई हमारा सोशल वर्क नहीं रहेगा, तो बाकी क्या काम करे। तो ये तो यहाँ तो कितना काम है, मनुष्य को देवता बनाना, बाबा का नॉलेज देना। अभी हम स्वीटेस्ट बाबा के बच्चे हैं, फिर श्री लक्ष्मी नारायण बनेंगे। तुम बच्चे जानते हो हम स्वीट फादर से स्वीटेस्ट बनते हैं।
तो शिव बाबा है श्री श्री मीठे ते मीठा, उनसे हम भी मीठे बनते हैं। हम अपने को कभी श्री श्री नहीं कह सकते। श्री श्री टाइटल तो एक शिव बाबा का है। ये समझने की बात है। तुम जितना अशरीरी देही अभिमानी बनेंगे और मीठे बाप को याद करेंगे उतना मीठा बन पाएंगे। देही अभिमानी बन बाप और वर्षों को याद करना है तो यो एक मुख्य बात ना भूलो। मुझे याद करेंगे तो मेरे जैसा मीठा बन जाएंगे। तो ऐसा बनाने वाले बाप को कितना याद करना चाहिए। बाबा तो मिठास का तो जैसे एक पहाड़ है बच्चे, कहते हैं ना सिमर सिमर सुख पाओ। कोई सिमरनी नहीं सिमरनी है, माला नहीं फेरनी है, सिर्फ याद करना है। कोई को भी यह पता नहीं है कि यह माला किसकी याद में बनी हुई है। सिर्फ राम राम कहते रहते हैं, माला फेरते रहते हैं। अभी तुम समझते हो राम शिव बाबा के हम बच्चे हैं, इसलिए हम स्मरण करते हैं। माला फेरना तो पुजारीपन का चिन्ह है। हम बाबा को बहुत याद करते हैं, यह हमारी ड्यूटी दिया गया है। याद से ही हम एवर हेल्दी निरोगी बन जाएंगे। बाबा बार बार कहते हैं बच्चे अपने को अशरीरी समझ, मुझे याद करो तो बेड़ा पार हो जाएंगे। बाकी कोई दस बीस भुजा या सुर वाला मनुष्य नहीं होता, ना कोई छिकने से देवता निकल आएंगे। यह बात अब तुम सुनते हो, समझते हो, यह सब क्या है? यह सब है भक्ति मार्ग की संसार, भक्ति मार्ग की सामग्री। सतयुग में तो यह कुछ भी नहीं होगी। भक्ति आधा कल्प चलती है, ज्ञान कोई आधा कल्प नहीं चलती। ज्ञान की प्रारब्ध आधा कल्प चलती है। ज्ञान से इक्कीस जन्म का वर्षा मिलता है। तो जैसे वो भक्ति का वर्षा मिलता, भक्ति पहले सतप्रधान थी, फिर सतो रजो तमो हो जाती है। जैसे यह भी बाप से वर्षा मिलता है तो फिर पहले सतप्रधान, फिर सतो रजो तमो में आते हैं। ज्ञान का वर्षा भी सतप्रधान सतो रजो तमो होता है। यह बहुत समझने की बात है। ये ज्ञान का सेक्रेंत में मिल रहा है। पहले तो समझना है हम आत्मा मोस्ट बिलवेड बाप के बच्चे हैं। बाप इस जिस्म में आए हैं, ब्रह्मा तन में आए हैं। जिस्म बिगर मुरली कैसा सुना सकेंगे? निराकारी दुनिया तो है साइलेंस वर्ल्ड, फिर है मूवी, ये टॉकी। तीन लोग है ना। एक एक बात तुम नई नई सुनते हो, दुनिया में और कोई नहीं जान ना सके। तुम जानते हो बच्चे, हम आत्माएं साइलेंस वर्ल्ड से आती हैं। वो हमारा परमानेंट एड्रेस है, यहाँ हमारी टेम्पोररी घर है, वहां की रहवासी हम हैं, इसीलिए उनका नाम ब्रह्मांड रखा हुआ है। अंडे मिसल आत्माएं रहती है, परंतु ऐसे है थोड़ी ही। अगर स्टार कहे तो स्टार की पूजा कैसे हो?
फल फूल दूध आदि उन पर कैसे ठहर सके? नाम तो शिव ठीक है, ऐसे नहीं कि वो बाप बड़ा हम आत्माएं छोटी है। परम मना परम धाम की रहने वाली आत्मा जो मोस्ट बिलवेड है, तुम जानते हो। अब हमको बाबा की श्रीमत पर चलना है। बहुत मीठे ते मीठे बाबा आकर हमको मोस्ट स्वीटेस्ट बनाते हैं। आत्मा स्वीट बनेंगी तो शरीर भी स्वीट कंचन काया मिलेगी। बाबा कहते बच्चे सिर्फ बीज और झाड़ को याद करो। बीज है बाप, बीज बाप ऊपर में बैठा है, वो है वृक्षपति, यह है फाउंडेशन। तुम इस समय पुरुषार्थ करते हो, फिर इनसे और टाल टालियां निकालती हैं। दुनिया में कोई की बुद्धि में यह नहीं है। बाबा कहते लाडले बच्चे, निराकार बाप इस शरीर द्वारा बोलते हैं। तुम इन कानों से सुनते हो, आत्मा ही धारण करती है। ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेरे विनाश। अंधियारी रात होती है ना, मनुष्य समझते हैं तो इससे भी अजून अंधियारा होगा, तो यह है ही घोर तो अंधियारा, मनुष्य यह नहीं जानते। अभी तुम रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत को जान गई हो, जिसके लिए सन्यासी कहते हैं बयान। ईश्वर तुम्हारी गत मत न्यारी है, तुम तो समझते हो। ईश्वर ही आकर गति सदगति देते हैं। वो सन्यासी जो कहते हैं वो झूठा कहते हैं। तुम जानते हो श्रीमत से हम सो नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनेंगे। कितना भारी नशा है ना, ईश्वरीय नशा है। एम ऑब्जेक्ट तो एक ही होता है ना, वेरिस्टर बनेंगे, परंतु नंबर वन तो बनेंगे ना, इसीलिए फॉलो फादर मदर। जानते हो मादर फादर पुरुषार्थ कर नंबर वन में जाते हैं, तो हम भी जरूर पुरुषार्थ करें, हम भी इतना स्वीटेस्ट बने। बच्चे माँ बाप के तक पर जीत पाते हैं ना, तो वो बड़े ते बड़े हो जाएंगे तो माता पिता नीचे उतरेंगे। तो जैसे तुम माता पिता के तक पर जीत पाते हो, तुम बच्चे को बहुत प्यारा बहुत मीठा बनना है। तुम्हारी मुख से सदैव रत्न ही निकालनी चाहिए। तुम रूप बसंत हो ना। उन्होंने तो एक कहानी बेट बनाई है, यह है ज्ञान रत्न रोज तुम्हें मिलता है। जहरात को तो बाबा अच्छी रीति जानते हैं, सबसे ऊंच जहरात का धंधा गिना जाता है। यह भी ज्ञान रत्न है। लाखों लाखों रुपया का है, एक एक रत्न की धारण करनी है। इसमें तुम अनगिनत पदमपति बनते हो। तुम्हारी महलों में कैसे सोने की ईंट हीरे जहरात लगते होंगे, बड़ी खुशी में रहेंगे, एवर हेल्दी एवर वेल्दी बनेंगे। यो जैसे बाबा वरदान देते हैं, जितना मीठा बनेंगे उतना बाप खुश होंगे। स्कूल में टीचर स्टूडेंट को जानते हैं ना, कौन कितना नंबर पाएंगे। ये तो बेहद का बाप, टीचर, सदगुरु थ्री इन वन है। अभी तुम बच्चे सामने बैठे हो तो मुरली भी ऐसे निकालते हैं, परंतु फिर ज्ञानी तो आत्मा को बाबा यहाँ रहने नहीं देते। बाबा ऑर्डर करते हैं, कहते हैं जाओ, जाकर मनुष्य से देवता बनाने की सेवा करो, गांव-गांव में सेवा करो, घर-घर में सेवा करो। जो करोबे थे, करोबे थे करोबे प्लेगी बहुत रोगी हो गई हैं, उनको निरोगी बनाओ। अभी तो एवरेज आयु सबका चालीस पचास वर्षों का होगी, जोगी की आयु बहुत बड़ा होगी। श्री कृष्ण को महात्मा जोगेश्वर कहते हैं ना, उनका जब राज्य था तब एवरेज आयु डेढ़ सौ साल का था। अब रोगी बन गई है, हिसाब तो है ना, परंतु मनुष्य जानते नहीं। बुद्धि रूपी बर्तन जो सोने का था उसमें विष भरने से यह हाल हो गया है। और बाबा ज्ञान अमृत डाल सोने का बनाते हैं, हम बहुत ऊपर चले जाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, बाप समान स्वीटेस्ट बनना है, कभी कोरुबे बनना नहीं। तो नंबर दो, बाप हमको जो अमूल्य ज्ञान रत्न दे रहे हैं उनकी वैल्यू को समझ अच्छी रीति धारण करना है। आज का वरदान, अपने हर्षित चेहरे द्वारा प्रभु पसंद बनने वाले खुशियों की खजाना से संपन्न भव। अर्थ है, बाप दादा ने ब्राह्मण जन्म होती ही सबको खुशी का बड़े बड़ा खजाना दिया है। यह ब्राह्मण जन्मों की गिफ्ट है। बाप दादा हर बच्चों को चेहरा सदा खुश देखना चाहता है, सदा हर्षित चेहरा चेहरा ही प्रभु पसंद है और हर एक को भी पसंद है। सदा खुश रहने के लिए यही गीत गाते रहो, पाना था सो पा लिया, काम बाकी क्या रहा, कुछ भी नहीं। नशे से कहो ना, हम सदा खुश नहीं रहेंगे तो कौन रहेगा। स्लोगन है, निराकारी निरहंकारी स्थिति में स्थित रहकर विश्व को प्रकाशित करने वाली ही चैतन्य दीपक है। ओम शांति।